दोश्तो आज आपड़े प्रक्रण एक दुरन बार साइंशनों साजीवमा प्रद्न विशेवाद करीशू। पेलुआ प्रक्रण नी अंदर साउथी पेले एक व्याक्या समझवाने जिवीचे। जह आपड़े एंसे एल्टे यहां गड़ लग्या। कि जीवनकाड एटले शू। अने जीवनकाड नूं मतलब सुथा शे। तो जो अमित्रों के सजीवना जन्मा थी लही ब्रक्तिव सुझी नुझे समय गाड़ो छे। तेने टूंक मा अपड़े यहां गल जीवनकाड गई है। बिजयो एक प्रश्णान इउपर ती निकड़ें। कि सजीवना जीवननों समय गाड़ो कोना पराधारित होतु नाथी। तो एक वस्तु याद राको कि सजीवननों जीवननों समय गाड़ो जेछे। एक यहरे कद पर डिपेंडेड ना होए। मतलब कद पराधारित ना थी केम तो तमें जुगा के पोपड़ने कागड़ों भनने कद नी द्रश्टी सर्खा चे पड़ तेमना जीवनकाड मा खुब तफावाता से एक्जाम्पल ये सापड़ एक बीजा एक एक्जाम्पल ने जमझे केटली गवनस्पतियों ना उदारना पेला चे एवरिते केटलाग पक्षियों तेमच केटलाग जेचे पराणियों ना उदारन अई आगर समझवाना तो ये मने अई आगर समझाईव के गुलाबनू जे सर्रा साईश्य जेचे दस वरस चे रागरनू छोड 37 मास वर्ड नुवरुक्ष जेचे बसो थी 300 वरस और खेल जेचे 10 ती 15 वरस चोड़ी जेवी शर्गे एवरिते कागडो पुपट गोडो पतंग यूप फड माखी अब ताना कद जेचे अलग लग लग छे बराबर इटले आपणे किदू पेला के तेक कद पर डिपेंडेड नथी परन्तू ते पुटा ना जीवनकाल नी अंदर खुबत था भावत दर्शोड पारेशे पेला आपणे जीवनकाल विसे बात करीं गया अब आपणे प्रद्णनी व्याख्या तेमाल प्रद्णना प्रकार अने प्रद्णन जीचे केरला प्रकार ना छे एने विगतवार जोईए जो पेला एक प्रद्णनी डेफिनेशन आपणे समझाता जे नान्तपन थी आपणे भणता आविये छे आने अग्यार सायंस नी अंदर भी भण है अची है समजी ए प्रद्ण न एक लेशू तो प्रद्ण न स्ने केवी गटना चै कि जेना अंदर ते पोथा ने मनती शंतती ने उत्न न करशे अने आ संतति वृतिपाम से अने बदलामा नवी संतति ने उत्पन्न करती रेशे प्रदन थी फाइदो एठासे के जातियो जे छे ए पेड़ी दर पेड़ी एईया गर संतति ने साचाऊ से अत्वाजने जाडाऊ से बीजू क्या प्रदन नी जे गटना छे एना पर जवाबदार परीबढ़ो कहा छे तो एक तो एक निवास्ताने न एहसर कर से अने बीजू एक एनी आंत्रिक देधर्मविद्याओ अत्वाइट लेके क्री आओ બીજો મિત્રુથુકે પ્રધ્નાણ જેછે એના પ્રધ્નાર કેટલા કઈશકાય तफावतों जोईशू फॉस्ट आपड़ें या अगल ख्यालापे लिंगी अने अलेंगी प्रत्ननी अंदर पिलो तफावते यह शे क्या लिंगी प्रत्ननी अंदर एकज पित्रू भागले मतलब क्या अनि अंदर पित्रू जे छे एक अज अशे बिजे एक वस्तू की दी के लिंगी प्रत्ननी अंदर पित्रू कदाच एक पण होई शेके अथव अबे विजाती अपित्रू पण भागले शे अलिंगी प्रत्नन जे छे एना अंदर जन्यों जे छे एनू निर्मान नहीं थाए जार लेंगी प्रतण नी अंदर जन्ययों निर्मान थाए लेता मैं जानों कि एक हसे आनी अंदर मेल और बीजोंस से आनी अंदर फिमेल यहले के नर ने मादा बनने जे छे जन्ययों जुडा से और यहागर यूगमनाज नीगटना बन से एले के युगमनत बनावासे बीजू के अलिंगी प्रद्नन जेछे तेमा फलन और गर्पी विकास जेवी फलनोत्तर गटना जुवा मलशे नहीं जा अलिंगी प्रद्नन नी अंदर गर्प विकास और फलन फलनोत्तर गटना हो जेछे ये जुवा मलशे फलनोत्तर गटना बाद बीजो एक तफावताना में अवर्थे निकले क्या लिंगी प्रद्दन जेचे ये ना अंदर मैथून क्रिया जेचे ये आवशक नथी मतलब क्या नी अंदर जो मैथून थाए के ना थाए एडिपेंडेट नथी जार लिंगी प्रद्दन नी अंदर मैथून थाऊ आवशक चे येले आपणे जोईशे के के नर चे अनने बीजो मादा अननने मादा बनने मैथून नी क्रिया करे त्यार बाद युगमनत नू निर्मान थाए मतलब के मना नर जन्यों ने मादा जन्यों ना जोड़ान बाद युगमनत बनावा से येले बनने नू जोड़ान जेचे आवशक चे ये वीजे एक बीजी एक वस्तों नू ख्यालाई या अगर ध्यान राखो के एक त्रीजों तफावत नहीं थी निकल से के उत्पन थती संतती जेचे एक बीजाजे भी नहीं परन्तु पित्रू ने आबेह उत्परती गुरती समाना से मतलब अलेंगी प्रद्दन नी अंदर जेपन संतती उत्पन करा से ये पित्रू ने मरती आव से जारे लिंगी प्रत्दन नी अंदर संतती उत्पन नथ से एनी अंदर वेरियेशन जुआ मल से एले के भीनता तो बन्निना डेफिनेशन अंतफावत ने अपने समझी गया फरी एक वार हुआ आपने जोईले ये जारे लिंगी प्रत्दन नी अंदर केटला पित्रो भाग ले तमने प्रश्ण पुछाई शके है तो यहां अगर पित्रो नी संख्याती एक अच जारे लिंगी प्रत्दन नी अंदर एक अथवा बे विजाती पित्रो भाग ले से मित्रों विजातियनों मतलब था से एक नर साथ एक मादा अब अन्य मल से अन्य आने अंदर थी युगमन अदनों निर्मान था है अलिंगे प्रत्नन जे छे एनमा जन्यों निर्मान था तू न थी जार लिंगे प्रद्नन नी अंदर जन्यू निर्मान था से एक नर जन्यू एक मादा जन्यू अलिंगे प्रद्नन जेचे ना अंदर फलन गर्पिविकास अथवा फलनोतर जेवी गटना जुआ नहीं मले जारे लिंगी प्रत्न नींदर मतलब क्याना मटे बहुँ शमय नहीं लागे आँने आप्रत्न नींदर जलोता दफित है मतलब आपने एक एक्जामपल समझिये के नर जन्यू औने मादा जन्यू जारे जूड़ाए नर औने मादा बन्ने न जारे जूड़ान थाए त्यार बाद यूगमन अद्नू निर्मान थता तेना अंदर थी गर्ब जे छे एने बनवा माँ समय लाग से मतलब कि ते लगबख वदू माँ वदू समय ले से विजू के उत्पन्थाथी संतती एक बिजाजे भी नहीं परन्तु आभेव प्रतिकृती समाना से जारे संतती जेचे पित्रों साथे भिन्यत अदर्शाव से कोनी अंदर तो लिंगी प्रद्नन मा तो विद्ध्यार्थी मित्रों आपड़े लिंगी प्रद्नन नो अलिंगी प्रद्ननों तभावत समझी ने गया तमारे आवस्तू खास याद राखवानी से जे तमारे न्से अल्टी नी अंदर बनने ना तभावत ने पहला समझ वो जोई है कि एक डेफिनेशन आपड़े यह अगर समझा है कि यारबद आपड़े एक सवाल था है कि प्राणियों में इंदर अलिंगी प्रद्नन कईते था है यह लेके असेक्सिवल रिप्रड़क्शन कोने के वह जो लिंगी प्रद्न होतों इने अपड़े सेक्सिवल कईए अने अलिंगी प्रद्न होतों आपड़े असे तो आपड़े असेक्सिवल रिप्रड़क्शन कईए प्राणियों मा आनी जे प्रद्दन नी पद्दतियों जे छे ये मुख्येत वे चार छे एक भाजन, बीजानु निर्मान, कलीका सर्जन, अने एक आउखंडन आउद आमें 11 साइंस नी अंदर पन पेला जोईन गे तो चालो मित्रों आगर आपने जोईए के प्राणियों ने इंजर अलिंगी प्रद्दन नी पद्दतियों चार थी, एना अंदर पहली प्रद्दति जेनु नाम छे ये आगर बाजन बाजन ने आपने बीजा सब्दनी अंदर फिजन तरीके पनो लखिये बीजों क्या पद्दति कोनी अंदर जोओं अमडे तो एक प्रोठिस्टा अने बीजों मोने राणी अंदर जोओं अमल से तो बाजन नी अंदर थसे शू बाजन मा सव प्रथम कोनो विभाजन था ये ओ प्रष्णा पुछाई शगे तमर याद राखवो कोशकेंद्रन विजो के आब ने विभाजन बाद अईया अगर मात्रू कोश मां थी बे समान कदना दोहित्र खोशोन यंदर विभाजन थदू जो आमरे आने विभाजन जे छे काया प्रकार नूँचे ओ प्रश्न पुछाए तो याद राग जो कोश विभाजन आपड़ेने आईया अगर कोश विभाजन तरीके पन उडखी सकीए बीजो प्रश्ण तमने या अगल पुछाए क्या आउ विभाजन जेचे काय आक्षे थाए मतलब क्या आनी कोई दीशा नकी न हुए ये लेग आप्रकारन विभाजन जेचे कोई पन दीशा मा थतू हुए ये थी आपड़ेने सर्द विभाजन तरीके उड़की है मारोखेवानों मतलब एम चे क्या अमीबा जेचे ये पेला कोटापक बनाऊसे अनो कोटापक बनाव्या बाद येनों विभाजन जेचे ये कोई पन अक्षे थाए ये उनकी न थी के कोई एक परफेक्ट कोई अक्षे थासे बीजो प्रश्ण तमने ये उप पुछाई शके जो आउ कोशरस विभाजन जेने आपड़े ये अगल नाम आपियो जो आउ कोशरस विभाजन सजीव देना अनुप्रस तक से थाए तो ते विभाजन ने आपड़े काया नाम थी उड़किये तो में तमने पहला भी एक्जांपल याद राखवाना किदा दा जैना मैं एक शोटका ट्रिक भी आपी थी में तमने किदू तू पेरी प्ले याद राखशो तमे पेरी प्लेव पर थी एक पेरामिश्यम अने बीजो चेक पेनी पेरामिश्यम ने अंदर जे अनुप्रस्त विभाजन जोयू याद आपड़े काया ने ते समझी शकीए तो जो सव प्रथम जे पेरा मिश्यम जेचे इना अंदर नुविबाजन जेचे ये अनुप्रस्त प्रकार नुँआशे तो अनुप्रस्त प्रकार नियंदर सव प्रथम पेरा मिश्यम नियंदर एक सिंपल एक्जामपल थी समझे तो पेरा मिश्यम ने अंदर पेरा मुख खांच जे चे अद्रश्य बन से अजे मुख कांच जो आं मड़े चे अद्रश्य थाए अद्रश्य थाए अबाद एक अने बे अब बे नवी मुख खांचो जे चे अनू सर्जन थाशे त्यार बाद नवी यांकूँच अन्रस्थानी उरचासे तमें जोई शको अने येना पची बे बार पेरा मिश्यम जेचे ये जुदा पड़े तो आखी एक प्रोसेडियू रही यां गल बतावी पेला एक पेरा मिश्यम पेरा मिश्यम जेचे येनू विभाजन जेचे ये अनुप्रस्थाक्षे थासे अनुप्रस्थाक्षे आरीते विभाजन थाए अने बे ये अगर बार पेरा मिश्यम लग पड़े तो जो आओ आडू विभाजन था है तो आपने आपने अनुपरस्त विभाजन कही है तो आपने पेला भी समझीन गया पेरामी श्यमनी अंदर अक्स जे छे अनुपरस्त तो एले के आडू जार आणी अंदर जे अक्स छे जे ये के वो जवा मल से उबो तो सव प्रतम आपड़े समझीए के युगली ना नी अंदर आयम विबाजन जवा मले आयम विबाजन थी बे जे छे और या अगर युगली ना नो निर्मान थाए द्विबाजन जे छे एके भी गटना ये वो प्रेशन पुछाए तो द्विबाजन नी अंदर मातर समविबाजन अत्थ है अन्य समझीए जो कोषण नी अंदर रंग सुतर निसंख्या 2N होए तो सरजात अब ये भी जा रंग सुतर जे छे बाल नी अंदर तेपन के बारे से ये आगल 2N अदरे से परिणा में जे संततियों उत्पन अथवानी ए संततियों जनीनिक्रिते पित्रू पेडी ने एक भी जाने समाना से जानों में तमने किदू पेला जो 2N होए तो बनने पन 2N अदरे से ये नों मतलब ये उतायों के जे पन पेडी निर्मान पाम से ये पेडी पित्रू अने मरतीया उसे आने जे बन से एने आपने जेनरली जनीनिक प्रतिक रुटियों अथवा तो आपने एक क्लोंस कहीं क्लोंस नी डेफिनेशन तमारी याद राखवानी छे पर एक साम प्रश्न पुछाए के द्विभाजन जे छे ये ना अंदर सूत हसे तो सम्विभाजन अने सम्विभाजन ने प्रेणा में जे पित्रू हो जे छे एने संतति मरतीया उसे अने जनीनिक प्रतिक रुटियों अथवा तो क्लोंस तरीके उलखा से के बहुभाजन आपने एक त्रीजी एक पद्दती बनीन गया था चाटनी अंदर जो गया के बहुभाजन ने व्याख्या सूत है बहुभाजन ने मल्टिपल फीजन केवाए कई रीते बहुभाजन ता छे तो जो ओक एटलीक वार कोई-कोई केश कोश केंदर होए ए अगल कोई एक कोई कोश केंदर चे अन्यागल मोटी मात्रा मोद पना थावाना अगे आसमय एक गटना नहीं थाए अन्ये ते कई तो कोश रस वीभाजन आसमय कोश रस वीभाजन नहीं थाए त्यार बात दरेक कोश केंदर जेए छे डाखलत तरीकि 1 2 आपड़ेकि यां दर्शाई है आए 1 छे 2 यह उतरों गनाबता जे कोश केंद्रजे चैंग här कोश केंद्र नी आस पास कोश रस ना हस ये 한다 पहलए यह संस्तत्राजा से हवे आ एक नंबर अभे अत्राण चार अभी असंग के संततियों सरजावानी आने काल करमेते हो स्वतंत्रबंच से आने एक कुछी सजीव तरीके जीव से रद्नन्य आपद्धती जे छे एब उभाजन अथवातो मल्टीपल फीजन तरीके उलखे आ कोनी अंदर था से टापड़े पेला एक्जांपल समझीन गया जनरल भी एक्जांपल समझी लो के एक प्लाजमोडियम छे साथे कमीबा तो बन्यना अंदर आवस्तु था वानी जे खुब जगत्या नहीं छे बीजो एक प्रश्न आपड़े आने उपर थी था है जिस आ स्पोर बनवा स्पोर नो मतलब भी जांप अवेक वस्तु समझो के प्रतिकुल संजोग से त्यार आगटना थावानी अने प्रतिकुल संजोगो नी आगटना जे छे अमीबा मखास्यों हमल से अमीबा सव प्रतम पोता ना खोटा पग ने संकोची ले से डागला दरीके कमी बाच है तो एना जे खोटा पग ने पेला संकोच है अने संकोची अने त्रण लेयर नू पोता नी आसपास एक रक्षनात्मक आवरण बनाऊ से जैने आपड़े कहिए कि आज बाजु बाजु मजबूत रक्षनात्मक त्रीस तरीय कवच बनाऊ है आ कवच ने नाम कोष्टन परति कूल पनँ हवे स्थिती सर्जाई अनुगूल स्थिती जारेस सर्जासे त्रण स्थार्न स्थार नू कोष्टन जे छे इना अंदर अंदर कोष्केंद्र नू बहुभाजन थाए अमीबा ने अंदर कोश केंदर नों बहुबाजन था है अपड़े पहला भनीन गया के बहुबाजन को ने कही है तो एक करता वजार कोश केंदर बंच से कोश केंदर नी आजू बाजू कोश रस बनी जाए आवा गणा बदा आवा गणा बदा अई या अगड कोष्टन जे छे एना अंदर कोष्ट के अंदर नो बहुभाजन तवान। एना ती असंख्य अमीबा सर जाए अवे जे बंद से इने नाम सुआप्फू एने नाम अपायू कूट पादी अभी जानू आज एकूट पादी अभी जानू बन्या अगटना कही छे अगटना ने के भासे बी जानू निर्मान याद राएक जो एक क्विस्चन्स तमने पुछाए बी जानू निर्मान को ने के भाई तो एक सिंपल डेफिनेशन माँ पे समझा फरी एक वार समझे प्रतिकुर संजोग अमीबा पोताना खोटापक जेचे एने संकोचे खोटापक ने संकोची अगल एक नवुस्वरूप बनावे इत्रन स्तरनू बन से तेने आपने नाम आपता था कोष्टन आने आ कोष्टन जेचे एना अंदर गना बदा कोष्ट केंद्र असे अने कोष्ट केंद्रनू बहुबाजन थावानू अने बहुबाजन थी सर्जा से एने कूट पादिये बिजानू केवाई आ कूट पादिये बिजानू जे बनेया एक घटना ने बिजानू निर्मान केवाई बिजु किया कोस्ट जयने आपने यागल नाम आपता कोस्टन जेचे अथवा कोस्ट जेचे ए यागल फटे और गणा बदा बाढ़ा मिबा मुक्त थाये प्लाजमोडियम आप प्रक्रिया तेना जीवन चक्रान निश्चित तबके करता होये तो मितल आपड़ एक वस्तु समझीन गया के बीजानों निर्मान केते थाए बहुबाजननों मतलब भी समझीन अने बीजानों निर्मान हमें इगटना जेछे ए खुबा जगत्यानी छे जने तमारे यहां गल समझी लेगी 31 टाइप्स जेछे आपने जम जेता अलिंगी प्रद्न नियंदर प्राणियों मा जेने आपने नामा पितु कलीका सर्जन अथवा तो बढ़िंग याद राखो के बढ़िंग अथवा कलीका सर्जन नी पद्दती जेछे एनामा सव प्रथम प्राणि सरीर ना कोई पन भाग ना कोशो वारमवार समझी भाजन पाम से अने कोश समझी बाजन विश्तार जेबनाऊ से जेने आपने इगल कलीकाओ गईए इनकेस आज भागने जोईलो आ भागमा वारमवार समझी बाजन थशे आ भागनी अंदर समझी बाजन थशे अने समझी बाजन वारमवार थवा थी अईया अगल उप्सेला कोश समझी बन बनाँ जे इया अगल कलीका तरीके उडखा से तो जो आना पछी ट्रांस्पोर्म कि शुटी पड़ी अने स्वतन परणी जिवपन गुजार li 우ark तो आए एक वगटना जोई जेने आपने कलीका सर्जन नामा पीदू पहला कानी कलीका जे छे बनाव भी त्यार बात ते अई आगल कलीका बनिया बात तरुंक्राणी तरीके विक्सी पित्रों देती छूटू पड़से अने स्वत्मत्र प्राणी तरीके जिवसे के कलीका सर्जन जे छे आपने चार्टमा जोईन गया कलीका सर्जन भी प्रकार ना होए एक अंतर कलीका अने भी जुवतू बाईय कलीका सर्जन अंतर कलीका सर्जन बाईय कलीका सर्जन बेना प्रकार भी भी है मैं तमने आगल डेफिनेशन कीदी दिपन तो भी आपने सब्सक्राइब है γो जो कलीका खेए सरीनि बाहर लिगुट वांउए जो इसे को इंड को सरीनि बाहर निबाजीए आवा प्रकार्ण लिग्यका सर्जन लेघ Call कोना मेरनियीसिंपक खेषे संपल डेफिनेशन याँ सभी ऐन जिए आफिक अबी कलिक्का जो सरीनी बाहर सर जाए तो यह आपड़े बाह्यकली का सर्जन कही के ऐस अन्हें अपड़े एक्षोजिनस बड़िंग तरीके पम्हाथ रिपर अब हैш से नीधा संग्Was स्वतन्तर परानी तरीके विक्स है जो यह आपने आपने बाहई कली का सर्जन आने जो इनकेस आज परानी जे चे अंदर नी तरफ विक्स तो आसे कोणकली का सर्जन कहिए ज़े जय स inm Mai के बाहिये कली का सर्जन बाद अंथकली का सर्जन को ना मा थासे याद राखो के टलिक मीठा जलनी वादली आपने एक चाटनी अंदर जोओन गया जना अंदर अंती स्पोंजिला अने दरीयाई वादली जना मा उधराण लेसो तमें साइकोन हवे आपने बाजूनी अंदर वादली आपेली छे वादली नांदर मीठा जलनी वादली स्पोंजी लाँ से अने दरीयाई वादली जेने आपने साइकोन केई है ते पोता ना सरीर नांदर ना भागमा किटलाग विसिस्ट कोस समू बनाऊ से जो आता में जोई शको हाँ अंदर नी तरफ चे आने गणा बधा कोस समू इन्यागल बनावा से हाने कोस समू जे छे एनी आसपास इन्यागल आवरण जोवा मल से आवी रश्नाओ जे छे ए अंतकली काओ अथवा तो एनामा टेक बिजो सब्द वपराई छे खुब आएंपी कई शका है एक्जाम मा पुछायी तमने जे मिल्स जैने आपने इन्यागल नवानाम थी वो लखिये जे मिल्स तरीके अन्तकली काओ आजे जे मिल्स तमें जूई रहा छो तेक स्वतंतर नवा प्राणी नान्दर तरीके विखसे आने आपने अंतकली का सर्जन नी गटना गई है जैने एंडोजिनस बढ़िंग के वाई उपर आपने बायकली का सर्जन मा एक्जोजिनस बढ़िंग जोईन गया जर्या गटना जेछे एंडोजिनस बढ़िंग करें के उडखाए तो विद्यार्थिमीत्रों एक वस्तु प्रकार हो एक बाइए कलिका सरजन एक बाइए कली का सरजना वे जो अंतकलिका सर्जन ने अंदर जो बाहर सरजन सरज महुझें अगणे नामापी जैने अपोछे एक्जामutan आप我们 जह ने आपने या अगर अवखंड़न तरीके उडखिये तो अवखंड़न फ्रेग्मेंटेशन तरीके उलखाए प्रद्दन निया जह पद्धती जह जह ए सजीव सरीण अवखंडीक भागो मा विभाजी था वाणीचे समझो के कोई एक सजीव छे एत्रान भाग मा विभाजी थाTodayू बदा भागोनी अंदर पेललो जे भाग जे चे एका बीजो ट्रीजो बदेला जे भागोनी अंदर जे जे भागो विकसे चे ए बाकी रहला भागो विकसावाना मतलब केइं अगल दरेक भाग पोताना खुडता भागोने विक्साओ से औने पून प्राणी मा फेरवासे पोताना खुडता भागोने विक्सावी पून प्राणी मा फेरवानी अक्षमता जेचे औने पूना सर्जन अथवातो री जन्रेशन केवाई आकोन ही अंदर थसे परिक सामा तमने एना एक्जांपल पुछा दाओए एक प्लेनेरिया, हाईडरा अने तारा मसली तमारे इन्या आगल त्रोन एक्जांपल ने याद राखवाना कि प्लेनेरिया, हाईडरा, तारा मसली तो प्लेनरीयान कोई पन कोई भाग तूटी जशे इनकेस आ उपरनो भाग ब्रेक थाए तो ते नवा भागो विक्साओ से अने एक नव प्लेनरीयान उपू करशे हाईडरा तारा मसली पनाना माथी जेख छे जने तमारे यागल यागर